प्यारे किसान भाइयों नमस्कार। किसान भाइयों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो किसान भाइयों मैं आपको बता दूं नासिक मंडी के भाव के बारे में मैं आपको बताऊंगा। और आज 26 जनवरी है, आज किसान भाइयों शौर्य दिवस है और गणतंत्र दिवस 26 जनवरी की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं सभी प्यारे किसान भाइयों को शौर्य दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। तो चलिए किसान साथियों, इस वीडियो में मैं आपको नासिक मंडी से लेकर हर एक जानकारी हर एक अपडेट कराएंगे। आज कैसा माहौल देखने को मिला है, किस मंडी में क्या अपडेट देखने को मिली है, तो सारी जानकारी सारी अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर ही सब्सक्राइब करें। किसान भाइयों की आज नासिक मंडी में क्या अपडेट देखने को मिली है, मैं आपको नासिक मंडी से हर एक अपडेट के बारे में बताऊंगा। तो किसान भाइयों मैं आपको बता दूं, आज 26 जनवरी 2021 को नासिक मंडी में सबसे ऊपर में जो प्याज है किसान भाइयों वो छब्बीस सौ रुपये तक के भाव में देखने को मिला है। सुपर क्वालिटी के प्याज की बात करें तो किसान भाइयों चौबीस सौ रुपये से लेकर छब्बीस सौ रुपये तक के भाव में देखने को मिला है। अगर यहीं पर किसान भाइयों मीडियम क्वालिटी के प्याज की बात करें तो किसान भाइयों इक्कीस रुपये से लेकर तेईस सौ पचास रुपये तक के भाव में देखने को मिला है। अगर किसान भाइयों गोल्टा प्याज की बात करें तो पंद्रह सौ रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये तक के भाव में देखने को मिला है। अगर गोल्टी प्याज की बात करें तो किसान भाइयों ग्यारह सौ रुपये से लेकर पंद्रह सौ रुपये तक के भाव में देखने को मिला है। अगर यहीं पर ख़राब प्याज की बात करें किसान भाइयों, जो ख़राब प्याज होता है वो तीन सौ रुपये से लेकर नौ सौ रुपये तक के भाव में नासिक मंडी में देखने को मिला है। किसान भाइयों, मेरे प्यारे किसान भाइयों, ये नासिक मंडी की बड़ी अपडेट है, ताज़ा अपडेट है। अभी अभी ये अपडेट हमारे पास अपडेट होकर आई है डायरेक्ट ही नासिक मंडी से।